Bharat में चावल और पाम तेल महंगा होता जा रहा है। पिछले एक महीने में चावल की कीमत में 15% तक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है, जबकि पाम oil की कीमत आने वाले हफ्तों में 5 से 7 रुपये प्रति लीटर तक और बढ़ सकती है। बासमती किस्म का चावल एक महीने पहले के 95 रुपये प्रति किलोग्राम की तुलना में 110 रुपये प्रति किलोग्राम की रिकॉर्ड ऊंचाई पर बिक रहा है। ट्रेडर्स इसका श्रेय विश्व बाजार में बेहतर कीमतों की उम्मीद में राइस मिलर्स द्वारा स्टॉक बनाने को देते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बाढ़ ने देश की चावल की फसल को नुकसान पहुंचाया है। वहीं चावल की मार्केटिंग और निर्यात करने वाली कंपनी राइस विला ग्रुप के सीईओ ने कहा है कि भारतीय बासमती चावल के सबसे बड़े बाजारों में से एक ईरान में बमुश्किल कोई ऑर्डर मिलने के बावजूद ऐसा हो रहा है। वहीं विशेषज्ञों का कहना है कि खरीफ चावल के उत्पादन में गिरावट, सरकार द्वारा संचालित खाद्य सुरक्षा योजना को वापस लेने और नेपाल को धान के शुल्क मुक्त निर्यात की वजह से गैर बासमती चावल की कीमतें बढ़ रही हैं। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक 2022-23 में खरीफ चावल का उत्पादन 104.99 मिलियन टन अनुमानित है, जो 2021-22 में 111.76 टन से 6.77 मिलियन टन कम है। दूसरी बात, कोविड के दौरान शुरू की गई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को 31 दिसंबर 2022 से वापस ले लिया गया है। वहीं जानकारों का कहना है कि चावल की कीमतों को लेकर यह रुक रहा तो आने वाले दिनों में यह गरीबों की थाली से गायब हो जाएगा। ऐसे भी आटा 40 रुपए किलो के पार पहुंच चुका है। आपको बता दें कि भारत दुनिया में चावल उत्पादक और निर्यातक देशों में प्रमुख है। बीते दिनों खबर सामने आई थी कि निर्यात की खेप पर रोक के बावजूद भारत के सुगंधित बासमती और गैर बासमती चावल का निर्यात चालू वित्त वर्ष के पहले 7 सप्ताह में 7.37% से बढ़कर 126,97,000 टन हो गया है। वहीं पिछले वित्त वर्ष की समान अवधि में यह निर्यात 118,25,000 टन रहा था। इंडस्ट्री के मुताबिक भारतीय चावल की मांग बनी रहने से ये ग्रोथ उस वक्त भी देखने को मिल रही है, जबकि देश में चावल की कुछ किस्मों के निर्यात पर अंकुश था। चावल के उत्पादन में गिरावट को देखते हुए सरकार ने मूल्य को नियंत्रित रखने के लिए चावल की कुछ किस्मों को देश से बाहर भेजे जाने पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन बावजूद इसके भारत में चावल की कीमतों में रिकॉर्ड तेजी देखने को मिल रही है। Bureau report, Market Times TV.